हेलो दोस्तों नामस्कार गुड इवनिंग आज का ब्लोग में आपका स्वागत है देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा बारिस हो रहा है और बारिस की बज़ा से मेरा घर पूरी तरह से तूट रहा है धिरे-धिरे करके चारों तरप का आपको ब्यू दिखा रहे हैं यहां पर देखिए एक टो फूल का पोधा है जोबा फूलिस को बोलते हैं यह जोबा फूल है यहां पर देखिए यहां पर एक छोटा सा फूल का पोधा है और यह देखिए मातुलसी का पोधा है यहां पर हम लोग का डेली पूजा होता है आपको जिदर टूटा हुआ था मेरा गर है हम लोग के घर में और इधर देख सकते हैं हम लोग का कीचेन रूम है कीचेन रूम यहां पर हम लोग का खाना बनता है और इधर देखिए सब कुछ तूट चुका है इधर देखिए देमेज हो गया है पुरा कभी भी यह तूट सकता है मेरे चैलें में आपको दो वीडियो मिलेंगे और नीचे डिस्क्रेप्शन में भी आपको वीडियो का लिंक दे देंगे आप लोग देखिएगा पहले भी दो वीडियो बना चुके हैं फिर भी अभी भी सरकार की तरफ से कुछ भी हेल्प नहीं मिला है खोदी अपने से आज इसके उपर तिरपाल लगाए देख सब्सक्राइब ताएं बदेखिए पुरा इधर किया वाता पूरा देखिए और मिट्टी दस गिया है और इधर देखिए मिट्टी दस राइब रहे वाणा पास का लस तरफ कोलम जह जाहँ करके इसको आपर सपोर्ट इएं यह सपोर्ट से भीने झेरेगा कभी खे ये तक यह दिया हुआ है पुरा यहां देखिए मिट्टी गिरा हुआ था कितना जमां मिट्टी यह पर और अभी हम इसको बारीस अभी बहुत दो दूइस से बहुत ज्यादा बारीस हो रहा है सिले इसके उपर दिरपाल पुरा फिट कर दिये हैं ताकि दीवार सब बच्ट के और किरने का संभावना थोड़ा कम हो जाए सब कुछ तूट चुका है देख सकते हैं आप लोग प्रेंट और जो भी टूटा हुआ था उदर टाली उलु जो टूटा हुआ था उदर अम लोग बाड़ी तरफ रखा हुआ है अभी तक किसी ने भी देखने भी नहीं आया और ना स पारा से एक टो इंद्रावास दिला दिजिए सरकार की तरफ से सभी घर पूरा तूट गया है एक टो कलम यह वला है इधर एक टो कलम है सारे कलम लगे हुए हैं अगर एक तरफ गिरेगा तो सभी तरफ गिर जाएगा और यह वाला जो रूम देख रहे हैं यहां पर हम बहुत कुछ उपर से मिट्टी उटी भी गिरता है यह वाला रूम में देख सकते हैं हम लोग का घर का पूरा भी वापको दिखा रहे हैं दोस्तों आप लोग अगर मेरे चैलेंग में नहे हो तो मेरे चैलेंग को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेर करना थेंक्यू प्रेंट